Achievers IQ Education में आपका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम 29 और 30 अप्रैल 2021 के उन महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों को जानेंगे जो कि हमारी आने वाली किसी भी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न पर, और हमारा पहला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों को दवा, ऑक्सीजन और अन्य चिकित्सा सुविधाओं की आपूर्ति करने वाले नए और पुराने उद्यमियों हेतु कोविड आपातकालीन ऋण योजना शुरू की है? हमारे ऑप्शन है दिल्ली या उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश या हरियाणा। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी हरियाणा। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हरिहर योजना को मंजूरी दे दी है जिसके तहत परित्यक्त बच्चों को बाल देखभाल संस्थानों में रहते हुए 18 साल के होने पर नौकरी प्रदान की जाएगी? हमारे ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश या उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश या हरियाणा। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी हरियाणा। अगला प्रश्न है, CII Indian green building council ने किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? हमारे ऑप्शन है 2025 या 2030 या 2035 या 2050। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 2050। अगला प्रश्न है, चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है जो सरकारी क्षमताओं और परिणामों के मामलों में 104 देशों का वर्गीकरण करता है? हमारे ऑप्शन है नॉर्वे या फिनलैंड या डेनमार्क या स्वीडन। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी फिनलैंड। अगला प्रश्न है, किस देश ने नियो वन नामक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है जो जाल के माध्यम से अंतरिक्ष में फैले मलबे को एकत्र करने में सक्षम है? हमारे ऑप्शन है अमेरिका या भारत या जापान या चीन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चीन। अगला प्रश्न है, सर्बिया में आयोजित जीएम राउंड रॉबिन रुजना जोरा थ्री 2021 शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता है? हमारे ऑप्शन है अर्जुन कल्याण या रौनक साधवानी या पृथु गुप्ता या गिरीश कौशिक। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अर्जुन कल्याण। अगला प्रश्न है, विख्यात व्यक्तित्व और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित मंजूर अहतेशाम का हाल ही में निधन हो गया, वह एक दिग्गज डॉट डॉट थे। हमारे ऑप्शन है उर्दू साहित्यकार या हिंदी साहित्यकार या अंग्रेजी साहित्यकार या पारसी साहित्यकार।
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी हिंदी साहित्यकार। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संगठन ने gender bias and inclusion in advertising in India report जारी की है, जिसने भारतीय महिलाओं की स्थिति का टीवी और विज्ञापनों में विश्लेषण किया है? हमारे ऑप्शन है यूएन वुमन या सामाजिक अनुसंधान केंद्र या यूनिसेफ या डब्ल्यूईएफ। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यूनिसेफ। अगला प्रश्न है, चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, जो सरकारी क्षमताओं और परिणामों के मामले में 104 देशों का वर्गीकरण करता है? हमारे ऑप्शन है 44 या उनपचास या छप्पन या सड़सठ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उनपचास। अगला प्रश्न है, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2021 का विषय क्या है? हमारे ऑप्शन है IP and SME taking your ideas to market या pandemic and SME the growth engine of economy या IP and SME the growth engine of economy या IP and SME largest employment givers. इसका सही आंसर है option A IP and SME taking your ideas to market. अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध व्यक्तित्व माइकल कोलिंस का हाल ही में निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध डॉट डॉट थे। हमारे ऑप्शन है अंतरिक्ष यात्री या परमाणु वैज्ञानिक या खगोलविद या राजनीतिज्ञ। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अंतरिक्ष यात्री। अगला प्रश्न है, भारत के नए वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, जिनकी नियुक्ति को मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति द्वारा अनुमोदित किया गया है? हमारे ऑप्शन है अजय सेठ या तुहिन कांता पांडे या टीवी सोमानाथन या देवाशीष पांडा। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी टीवी सोमानाथन। अगला प्रश्न है, वह चौथा देश कौन सा है जिसके साथ भारत ने विदेश रक्षा मंत्रियों के बीच टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद आयोजित करने का निर्णय लिया है? हमारे ऑप्शन है रूस या चीन या फ्रांस या इंग्लैंड। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रूस। अगला प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने किस विमान से पांचवी पीढ़ी के Python five air to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? हमारे ऑप्शन है राफेल या मिग 29 या मिराज 2000 या तेजस। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी तेजस। अगला प्रश्न है, वाइल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन द्वारा दिए जाने वाले 2021 वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय और एशियाई महिला कौन है? हमारे ऑप्शन है जिस सेबेस्टियन या नंदिनी वेल्हो या कीर्ति के कारंत या पूर्णिमा देवी बर्मन।
इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कीर्ति के कारंत। अगला प्रश्न है, जियो प्लेटफॉर्म के साथ कौन सी कंपनी टाइम पत्रिका की 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की पहली सूची में शामिल हुई है? हमारे ऑप्शन है बाईजूस या स्विगी या बिग बास्केट या रिन्यू पावर। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बाईजूस। अगला प्रश्न है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के साथ किस देश ने इंडो पैसिफिक क्षेत्र में मुक्त पारदर्शी व्यापार और निवेश वातावरण पर ध्यान देने के साथ एक लचीली आपूर्ति श्रृंखला बनाने हेतु सप्लाई चेन रेजिलिएशन इनिशिएटिव शुरू किया है? हमारे ऑप्शन है सिंगापुर या फिलीपींस या ताइवान या जापान। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जापान। अगला प्रश्न है, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन योजना के तहत कार्बनिक क्षेत्र के रूप में अंडमान एवं निकोबार के संघ राज्य क्षेत्र डॉट डॉट में लगभग चौदह हज़ार चार सौ इक्यानवे हेक्टेयर भूमि को प्रमाणित किया है। हमारे ऑप्शन है कार निकोबार और नैनकोवरी द्वीप या स्वराज द्वीप और लिटिल अंडमान या नील द्वीप और बैरन द्वीप या ग्रेट निकोबार और नॉर्थ अंडमान। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कार निकोबार और नैनकोवरी द्वीप। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा इक्विटी शेयर जारी करने के माध्यम से भारतीय औद्योगिक वित्त निगम में कितनी पूंजी का निवेश किया गया है? हमारे ऑप्शन है 100 करोड़ या 200 करोड़ या 300 करोड़ या 400 करोड़। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 200 करोड़। आज का अंतिम प्रश्न है, अप्रैल 2021 में जारी एशियाई विकास बैंक की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार एडीबी ने भारत को कोविड 19 से निपटने की प्रतिक्रिया का समर्थन करने हेतु कितनी राशि प्रदान की थी? हमारे ऑप्शन है 0.5 बिलियन डॉलर या 1 बिलियन डॉलर या 1.5 बिलियन डॉलर या 2 बिलियन डॉलर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 1.5 बिलियन डॉलर। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ यूजफुल लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you and thanks for listening.